हेलो एवरीवन, अपने पेरेंट्स से कहते हुए सुना होगा ना कि उसके पास नहीं जाना है, उसको ऐसी डिजीज है जो आपको भी फैल सकती है। या फिर कई बार सुना होगा कि यार उसको परेशानी तो है, उसको कोई डिजीज तो है, लेकिन हम उसका थोड़ा सा दुख बांट सकते हैं, हम उसके पास जाके बैठ सकते हैं, हम उससे बातें कर सकते हैं, उसकी डिजीज को तो नहीं सही कर सकते। तो ये क्या था, एक केस में ऐसा था कि आपको मना किया जा रहा था कि उस पर्सन के पास नहीं जाना है, और दूसरे केस में आपको बोला जा रहा था कि जिसके पास जो इन्फेक्टेड पर्सन है, जिसको डिजीज है, उसके पास जाके उसको सेवा करनी है, उसका ध्यान रखना है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. और ये क्या था, ये जो इसका रीजन था ना, एक जो क्वेश्चन मार्क आपके दिमाग में अभी घूम रहा है, उसके पास जाना है या नहीं जाना है, कौन सी ऐसी डिजीज थी जिसके लिए आपको मना किया गया था और कौन सी ऐसी डिजीज थी जिसके लिए बोला गया था कि नहीं उसकी सेवा करनी है। चलिए हम ये डिस्कस करते हैं कि कौन सी डिजीज में आप किसी पर्सन के पास जा सकते हैं और कौन सी ऐसी डिजीज है जिससे अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है तो उसके पास आप नहीं जा सकते, और इन डिजीज का नाम क्या क्या है। सो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था अक्यूट और क्रॉनिक डिजीज, मतलब कि एक बहुत छोटी सी डिजीज जो बहुत क्यूट सी डिजीज थी, क्यूट नहीं होती है बेसिकली डिजीज बहुत परेशान करने वाली होती है, बट अक्यूट डिजीज जो थी वो क्या थी, वो शॉर्टर पीरियड के लिए थी, वो बहुत छोटे टाइम के लिए थी। और जो क्रॉनिक डिजीज थी वो बहुत लॉन्गर पीरियड के लिए थी, वो बहुत लॉन्ग टाइम के लिए थी, हो सकता है वो लाइफ टाइम के लिए भी हो, बट उसके अंदर कुछ ऐसी डिजीज होंगी, दोनों ही डिजीज को मिला के कुछ ऐसी डिजीज होंगी जिसका अगर कोई पर्सन को इन्फेक्टेड है उस डिजीज से तो हम उसके पास जा सकते हैं, बहुत इजीली हम उसके पास जा सकते हैं, हम उससे बातें कर सकते हैं, हम उसके पास रह सकते हैं, हम उसका ध्यान भी रख सकते हैं। और कुछ ऐसी डिजीज होती है जिससे अगर कोई पर्सन इन्फेक्टेड है तो उसको एक सेपरेट रूम में रखा जाता है। इवन अगर हमें वो डिजीज हो जाती है तो हम क्या चाहते हैं कि हमारे पास कोई भी नहीं है, हमसे सब दूर रहे। भाई जबकि जब कोई बीमार है तो वो ऑलरेडी परेशान है, फिर हमें उससे दूर रहने को क्यों कहा गया? ऐसा इसलिए कहा गया बिकॉज उस पर्सन को एक ऐसी डिजीज है, अगर आप उसके पास जाएंगे तो वो हो सकता है कि वो डिजीज आपको भी हो जाए। तो इन डिजीज का नाम क्या है और वो कौन सी डिजीज है, चलिए देखते हैं हम लोग कि इन डिजीज का नाम क्या है। So communicable and non communicable disease. अब कम्युनिकेबल डिजीज कौन सी और नॉन कम्युनिकेबल कौन सी हुई? भाई हमने तो पढ़ा था इन्फेक्शियस और Non-Infectious, तो इन्फेक्शियस डिजीज कौन सी थी? सोचो सोचो, लास्ट वीडियो में हमने नाम दिया था और उसके बारे में एक शॉर्ट ब्रीफ में इंट्रोडक्शन दिया था कि छोटा सा पार्ट के उसके बाद हम बाद में डिस्कस करने वाले हैं उसके बारे में। सो इन्फेक्शियस डिजीज कौन सी थी जो कि एक दूसरे से कांटेक्ट में आने के बाद फैलती है, मतलब अगर सपोज वो डिजीज मुझे है तो वो क्या होगा, मेरे पास वाले कोई पर्सन है, अगर कोई मुझसे मिलने आया तो हो सकता है कि वो डिजीज उसको भी हो जाए। भाई कोविड नाइनटीन का नाम तो सबने सुना है, और कोविड नाइनटीन जिसको था उस पर्सन से दूर रहने को भी कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? बिकॉज वो डिजीज आपको भी हो जाएगी। अगर कोविड नाइनटीन से कोई इन्फेक्टेड है पर्सन तो वही सेम डिजीज आपको भी हो जाएगी और आप भी उससे इन्फेक्टेड हो जाओगे। इसलिए कहा गया था कि भले ही आपके फैमिली मेंबर को है, चाहे फ्रेंड्स को है, चाहे किसी को भी है, बट उससे दूर रहे, उस पर्सन के पास नहीं जाना है। डॉक्टर्स भी जब उसको लेके जाते थे तो हम उसकी शक्ल नहीं देख पाते थे, हम मतलब उस पर्सन को अगर वो सही होके आया तो ही हम उसको देख पाते थे, अदरवाइज हम उसको देख भी नहीं पाते थे। तो ऐसा क्यों?
क्योंकि ये ऐसी डिजीज है जो एक दूसरे से फैलती है, कॉन्टेक्ट में आने से फैलती है। तो जो Infectious Diseases थी उन्हीं को हम बोलते हैं कम्युनिकेबल डिजीज, जो एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आने से फैलती है। और जो Non-Infectious Diseases है जो एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आने से बिल्कुल भी नहीं फैलेगी। भाई अगर मुझे कहीं पे चोट वगैरह लग गई है तो क्या वो किसी और को भी हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, वो किसी को नहीं होने वाला है। अगर मुझे चोट लगी है या मेरी अगर कोई बोन फ्रैक्चर हुई है तो वो मेरे पास ही रहेगा, वो किसी और के पास नहीं जाने वाला है। अगर मुझसे कोई मिलने दस लोग भी आते हैं, वो दस में से किसी को भी नहीं होगा, देयर आर जीरो परसेंट चांस कि वो डिजीज फैले। कैसे फैलेगी? भाई मेरी बोन है, फ्रैक्चर हो गई तो दूसरे की बोन फ्रैक्चर कैसे हो सकती है? बिल्कुल नहीं हो सकती। तो ये कौन सी डिजीज हुई? ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हुई, मतलब कि Non-Infectious Diseases हुई। सो Infectious और कम्युनिकेबल डिजीज सेम है, दोनों वर्ड्स में कंफ्यूज नहीं होना है। कम्युनिकेबल डिजीज है मतलब कि वो कौन सी है? वो Infectious है। Infectious Diseases है मतलब कि वो फैलेगी, वो एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आने से फैलेगी, वो एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आते ही कम्युनिकेट करेगी, इसलिए हमने उनको दो नाम दिए हैं, communicable disease and infectious disease. दोनों ही नाम देख के कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, दोनों ही बिल्कुल सेम है। और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है मतलब कि वो क्या है? वो Non-Infectious Diseases है। और नॉन Infectious है मतलब वो कहीं भी इजीली नहीं फैल सकती है। अगर किसी एक पर्सन को है तो वो दूसरे पर्सन को नहीं हो सकती। सपोज किसी को हार्ट अटैक आ गया, अगर किसी को हार्ट अटैक आया है तो क्या वो पास वाले पर्सन को भी आएगा? बिल्कुल नहीं, वो किसी पास वाले पर्सन को नहीं आएगा। कोई भी उनसे मिलने जाए, कोई डॉक्टर जाए, नर्स जाए, फैमिली मेंबर जाए, फ्रेंड्स जाए, वो किसी को भी ये डिजीज नहीं फैलेगी। वो हार्ट अटैक जो है वो उस पर्टिकुलर पर्सन तक ही रहेगा, वो किसी और से कम्युनिकेट नहीं करेगा। दैट मीन्स कि ये कौन सी डिजीज हुई? ये Non-Infectious Diseases हुई और ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज भी हुई। दोनों नाम सेम है, दोनों में कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। सी यहाँ आपको क्या नजर आ रहा है? कुछ बैक्टीरिया नजर आ रहा है, कुछ वायरस नजर आ रहा है, कोई प्रोटोजोआ नजर आ रहा है, कुछ फंजाई जैसा नजर आ रहा है। भाई इसको तो देखा ही होगा, ये स्पोरेंजिया है, स्पोरेंजियम है जिसके अंदर से स्पोर्स निकलते हैं। तो ये सब क्या है? ये एक दूसरे से फैल सकते हैं। भाई वायरस तो एक दूसरे से फैल सकता है ना। सपोज अगर कोई पर्सन है जो खांस रहा है और अगर वो हाथों से ऐसे करके खांस रहा है और वही हाथ हमने किसी से मिला दिया तो क्या हुआ? हमें भी वो डिजीज हो जाएगी। उसके हाथों पे वो जर्म्स थे, वो बैक्टीरिया थे, वो वायरस थे, और हमने अगर उससे हैंडशेक किया है मतलब कि वो हमारे साथ में कम्युनिकेट कर सकता है, वो वायरस हमारी बॉडी में भी आ सकते हैं, बहुत इजीली ये ट्रांसफर हो सकते हैं। दैट मीन्स कि कम्युनिकेबल डिजीज कौन सी होती है या Infectious Diseases कौन सी होती है जो कि एक दूसरे से फैल जाती है। सी यहाँ देखो, ये ब्रेन के अंदर कुछ लग रहा है कि भाई ब्रेन ट्यूमर हो सकता है या इसकी कोई नर्व में कोई प्रॉब्लम है या माइग्रेन वाला अटैक है, कुछ भी हो, बट क्या ये किसी और को फैलेगा? ये बिल्कुल नहीं फैलेगा। यहाँ ये हार्ट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, हार्ट ब्लॉक हो गया या हार्ट अटैक आ रहा है, तो क्या ये किसी और को भी हो सकता है? बिल्कुल नहीं। अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन के पास में आप जाते हो, भाई ये तो इन्फेक्शन भी नहीं है, इसकी बॉडी का एक ऑर्गन ही तो खराब हुआ है। बॉडी का कोई ऑर्गन अगर खराब होता है दैट मीन्स कि वो कम्युनिकेबल नहीं है, वो नॉन Infectious है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है, वो किसी और को नहीं होने वाली है। सपोज किसी को डायबिटीज है, तो डायबिटीज किसी और को नहीं हो जाएगी, जो उनके आसपास के मेंबर है उनको डायरेक्टली वो डिजीज नहीं हो सकती। किसी को अगर हार्मोनल इम्बैलेंस है वो किसी और के पास में नहीं जा सकती, वो उसकी पर्टिकुलर एक पर्सन के पास ही रहेगी। हो सकता है वो जेनेटिक हो सकती है, लेकिन हमारे किसी के आसपास रहने से उसको वो डिजीज नहीं फैल सकती। हार्ट अटैक आया है तो वो भी वो पर्टिकुलर एक पर्सन के पास रहेगा, वो डायरेक्ट ऐसे नहीं फैलेगा। बट हाँ, कॉमन कोल्ड है वो फैल सकता है, डेंगू फीवर है वो फैल सकता है, मलेरिया है फैल सकता है, कोविड नाइनटीन तो फैलता ही है, इसीलिए हम इतने टाइम से घर में बैठे हैं। कोविड नाइनटीन से तो उभरे भी नहीं है अभी तो। अभी भी अगर किसी के पास बोल देना अच्छा इसको कोविड है, तो नहीं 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 उसके पास बिल्कुल नहीं जाना। क्यों नहीं जाना है? क्योंकि वो डिजीज हमें भी हो जाएगी, इसलिए हम उसके पास नहीं जा सकते। चलिए, इन्फेक्शियस और कम्युनिकेबल डिजीजेस क्या होती है, डेफिनेशन क्या है उसकी? तो diseases that spread from one person to another are called communicable disease. Simple है, कम्युनिकेट कर रही है डिजीज, इन्फेक्शियस है, इन्फेक्शन से फैल रही है। दैट मीन्स कि एक ऐसी डिजीज जो एक पर्सन टू दूसरे पर्सन तक फैल सकती है, इसका मतलब वो कौन सी डिजीज हुई? वो इन्फेक्शियस डिजीज हुई जो कि इन्फेक्शन से फैलेगी। They are caused by micro organism called pathogens such as bacteria, protozoa, viruses etcetera. अब ये कौन से ऑर्गेनिज्म से फैलती है? ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से फैलती है, मतलब कि यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म से फैल सकती है। जैसा कि हमने लास्ट पिक्चर में देखा था, कुछ माइक्रोब्स बने हुए थे, कुछ वायरस थे, कुछ बैक्टीरिया थे, कुछ प्रोटोजोआ थे और कुछ फंजाई भी थे। तो ये सब क्या थे? ये ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि हमारे अंदर कोई डिजीज को फैलाते हैं, और ये डिजीज को फैला रहे हैं मतलब अगर किसी एक पर्सन के अंदर है तो वो पास वाले को भी हो सकता है। अगर आप किसी के पास बैठे हो और आपको आप इन्फेक्टेड हो तो पास वाले को भी आप इन्फेक्ट ही करेंगे। तो कोविड नाइनटीन वैसे क्या है? एक वायरस ही तो है। कोविड नाइनटीन किससे फैलता है? वायरस से ही तो फैल रहा है। चलिए, एग्जाम्पल्स कौन कौन से हो गए हमारे? कॉलेरा है, chicken pox and malaria. Cholera जो है वो भी एक दूसरे को पास में जाने से फैलता है, चिकन पॉक्स तो डेफिनेटली फैलता है। चिकन पॉक्स तो पता होगा, बॉडी के ऊपर कुछ डॉट्स आ जाते हैं, रेड रेड कलर के डॉट्स बन जाते हैं जो बहुत पेनफुल भी होते हैं। सामने वाले को वो एक टाइम का पेन भी करने लग जाते हैं। तो वही अगर आप किसी के पास जाते हो जिसको कि चिकन पॉक्स है तो डेफिनेटली वो आपको भी फैलेगा। मलेरिया इन्फेक्टेड कोई पर्सन है और उसके पास अगर आप जा रहे हो तो क्या होगा, आपको भी मलेरिया फीवर जो है वो हो सकता है। दैट मीन्स कि जिसको डेंगू फीवर है, जिसको मलेरिया फीवर है, जिसको कोविड नाइनटीन है या चिकन पॉक्स है, उसके पास नहीं जाना है। इवन कॉमन कोल्ड भी अगर है तो हम क्या कोशिश करते हैं कि हमारे आसपास कोई भी नहीं आए, हमारे घर में किसी को वो नहीं फैले, और हम पर्टिकुलरली एक एरिया से दूर रहने की कोशिश करते हैं, सबसे एक रूम में बंद होने की कोशिश करते हैं कि ताकि हमारे से किसी और को वो डिजीज नहीं हो और किसी को हमारे घर में जो है हमारी वजह से कॉमन कॉमन कोल्ड नहीं हो जाए। तो सेम वैसे ही है मलेरिया, कॉलेरा, ये डिजीज भी वैसे ही है जो एक दूसरे से फैल सकती है, एक दूसरे के पास में जाने से फैल सकती है। एक दूसरे के पास में जाके अगर आप गलती से खांस भी देते हो, छींक दिया आपने, तो भी वो फैल जाएगी। अगर किसी के साथ खाना खा रहे हो तो भी वो डिजीज जो है वो फैल सकती है। That means कि Infectious Diseases कौन सी हो गई, जो कि एक दूसरे के पास में जाने से फैलेगी। बेसिकली मच्छर से भी फैल जाती है, मच्छर से तो फैलती है। मलेरिया एंड डेंगू क्या होता है, मच्छर से ही फैलता है। तो मच्छर क्या करता है भाई, आपके ऊपर बैठा, आपके पास आया, आप इन्फेक्टेड थे और वो किसी और के पास अगर वही मच्छर जाएगा तो क्या करेगा, वो डिजीज ही तो फैलाएगा। ये क्या है, देखो इसके पास भी क्या है, इस, इस पर्सन के पास ऐसी डिजीज है, अगर उसके पास जाते हो तो आपको भी वो डिजीज हो सकती है। That means कि आपको ऐसी डिजीज वाले पर्सन के पास नहीं जाना है जिनके Infectious Diseases है, जिनकी बॉडी जो है ऑलरेडी इन्फेक्टेड है ऐसी डिजीज से, तो उनके पास बिल्कुल नहीं जाना है, उनसे दूर रहना है। चलिए, और अगर गलती से अगर हमें भी हो जाती है तो हमें किसी और के पास नहीं जाना है, उससे हमें दूर रहना है सबसे, ताकि हमारी वजह से वो डिजीज किसी और के पास में नहीं जाए, किसी और के पास वो नहीं फैले। Next is non infectious and non communicable disease. Non infectious है, नॉन कम्युनिकेबल है, मतलब कि वो डिजीज पर्सन टू पर्सन नहीं फैलेगी, पर्सन टू पर्सन वो डिजीज नहीं जा सकती। और वो डिजीज अगर पर्सन टू पर्सन नहीं फैल सकती, that means कि वो माइक्रोब से तो एटलीस्ट नहीं हुई है। माइक्रोब से नहीं हुई है क्यों भाई, माइक्रोब्स तो फैलते हैं ना, micro organism, bacteria, virus, protozoa, कुछ भी ले लो, वो तो फैलेंगे, और वो अगर फैलेंगे तो वो बीमारियां भी फैलाएंगे। इसका मतलब है कि जो Non-Infectious Diseases होती है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती है, वो पैथोजन से तो एटलीस्ट नहीं हो सकती, वो किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से नहीं हो सकती। चलिए, they do not spread to others and they restrain within a person who has contracted them. अब ये जो डिजीज होती है, जो Non-Infectious Diseases है, वो किसी और के अंदर नहीं फैलती है। हमारे पास में अगर कितने भी मेंबर है बट हमारे अलावा वो डिजीज किसी को भी नहीं होने वाली है। सो कोई भी हमारे पास इजीली आ सकता है और जिनको ये डिजीज है उनके पास भी हम जा सकते हैं, उनकी सेवा भी हम कर सकते हैं। They restrain within a person who has contracted them, that means कि वो उसी पर्सन के अंदर रहेगी, उस पर्सन से बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी, यानी मतलब फैलेगी नहीं। हो सकता है वो सही हो जाए, बाहर तो आएगी बट किसी और को वो नहीं फैलेगी, that means वो Non-Infectious Diseases है। These diseases are caused by not by pathogens. अब ये डिजीज जो है वो पैथोजन से नहीं हो सकती, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म से नहीं हो सकती, बट अदर फैक्टर से हो सकती है। अब अदर फैक्टर क्या हो सकते हैं, तो हो सकता है कि आपकी एज ज्यादा हो गई है, एज ज्यादा होगी तो भी कोई ना कोई डिजीज हो ही जाती है भाई, जो ज्यादा एज में होते हैं। सपोज कोई पर्सन है, वो गया डॉक्टर के पास और डॉक्टर ने बोला कि अच्छा आपको डायबिटीज है, अच्छा आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, हो सकता है कि आपको कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ गया है, तो भाई ये तो एज के साथ बढ़ता ही है। एज जिसकी ज्यादा हो गई है उसके लिए वो चीज नॉर्मल है, हो सकता है कि उसको वो डिजीज हो गई है, लेकिन जिसकी एज ज्यादा है उसके लिए वो डिजीज नॉर्मल है। Non-Infectious Diseases है ये, जिसको डायबिटीज है उसके पर्सन के पास हम जा सकते हैं। अगर कोई पर्सन है हमारे घर में, सपोज हमारे दादा दादी पेरेंट कोई भी है, उनको अगर डायबिटीज है या अगर गलती से हमें भी है तो भी क्या है, हमारे पास सब लोग आ सकते हैं, उनके पास हम सब जा सकते हैं।
वो डिजीज हमारे तक डायरेक्टली नहीं आने वाली है। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, अब सपोज कोई पर्सन है, नॉर्मली हम बैलेंस डाइट लेते हैं, बट अगर किसी को पिज्जा बर्गर ज्यादा ही खाने का शौक है तो क्या होगा, उसकी बॉडी के अंदर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो जाएगी। कोई ना कोई ऐसा न्यूट्रिएंट जरूर होगा जो आपकी बॉडी के अंदर कम हो चुका है। अगर कोई न्यूट्रिएंट कम होता है तो भी हमें क्या हो सकता है, डिजीज हो सकती है। कौन सी डिजीज होती है? मल न्यूट्रिशनल डिजीज। मल न्यूट्रिशनल डिजीज के बारे में पढ़ा होगा और कुछ डिजीज के नाम भी पढ़े होंगे कि कोई पर्टिकुलर अगर कोई डिजीज आपकी बॉडी के अंदर हो रही है तो वो किसकी वजह से हो रही है, ऐसा कौन सा रीजन है, तो कोई न्यूट्रिशन हो सकता है आपकी बॉडी में कम हो गया, हो सकता है आपकी बॉडी में प्रोटीन की क्वांटिटी कम हो गई, हो सकता है कार्बोहाइड्रेट की क्वांटिटी कम हो गई, और ये हो सकता है कि फैट की क्वांटिटी कम हो गई। आज की डेट में देखा जाए तो जनरली लोग डाइटिंग करते हैं। अब डाइटिंग क्यों कर रहे हैं कि भाई हमें पतला होना है। अब ऑलरेडी इतने पतले हो जाते हैं कि मतलब क्या माइनस में जाएंगे क्या, कि जिनको कि माइक्रोस्कोप से ले लेके ऐसे ही हम देखेंगे? नहीं। तो भी अगर आप डाइटिंग कर रहे हो that means कि आप क्या कर रहे हो, आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स को कम कर रहे हो, और जितना आप अपनी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स को कम करते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा एक पॉइंट आता ही आता है जहां पर आपकी बॉडी में एक पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट की कमी हो जाती है और उससे कौन सी डिजीज हो सकती है, उससे मल न्यूट्रिशनल डिजीज हो सकती है। That means कि बैलेंस डाइट लेनी है रेगुलरली, और डाइटिंग के नाम पे खाना नहीं छोड़ना है, न्यूट्रिशनल लेना है। The gender of an individual, भाई जेंडर पे भी डिपेंड करता है। कोई कोई डिजीज ऐसी भी होती है जो जेंडर पे डिपेंड करती है कि मेल है तो हो सकता है उसको ये डिजीज हो जाए, फीमेल है तो उसको ये डिजीज हो सकती है, बट वो डिजीज Non-Infectious होती है, वो पर्सन टू पर्सन नहीं फैलेगी, वो पर्सन टू पर्सन जो है स्प्रेड नहीं होगी। एंड लाइफस्टाइल, लाइफस्टाइल तो भाई है ही, जब जितना ज्यादा पिज्जा बर्गर खाएंगे ना तो कहीं ना कहीं तो वो हार्म करेगा ना। और सपोज अगर पूरे टाइम बैठे बैठे काम कर रहे, लैपटॉप पे काम कर रहे, बैठे हैं, पूरे टाइम आप पढ़ाई कर रहे हो बट बैठे बैठे कर रहे हो, कोई फिजिकल एक्टिविटी आप नहीं कर रहे, कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, और कंटिन्यूअसली जो है बस ये जंक फूड खाए जा रहे हैं बैठे, तो ये क्या है? ये हमारी लाइफस्टाइल गड़बड़ है। और जहां हमारी लाइफस्टाइल में गड़बड़ होती है, जहां हमारी लाइफस्टाइल प्रॉपर नहीं है, हम एक्सरसाइज नहीं कर रहे, हम हेल्दी डाइट नहीं ले रहे हैं, that means कि कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई डिजीज हो सकती है। जो एक नाम आता है ना आज की डेट में जनरली सबसे सुनने को मिलता है, हार्मोनल इम्बैलेंस। अब ये हार्मोनल इम्बैलेंस क्या है? ये लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है कि अगर आपकी लाइफस्टाइल सही है that means कि आपको हार्मोनल इम्बैलेंस जो है वो नहीं होगा, और अगर हो भी गया है और आपने अपनी लाइफस्टाइल को बैलेंस कर लिया है तो वो सही भी हो जाएगा। एनीमिया नाम सुना होगा, जिससे बॉडी के अंदर क्या होता है, वीकनेस आ जाती है, तो उससे वो भी क्यों हो रही है, लाइफस्टाइल की वजह से हो रही है। डायबिटिक पेशेंट्स बढ़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनकी लाइफस्टाइल बहुत खराब हो चुकी है। पूरे दिन बैठे बैठे हम काम करते हैं, हमारा मेंटल वर्क है बट फिजिकल वर्क नहीं है, और कंटिन्यूअसली हम जंक फूड लिए जा रहे हैं तो क्या होगा, शुगर की क्वांटिटी हमारी बॉडी में बढ़ेगी, इंसुलिन का वर्क खत्म हो रहा है धीरे धीरे, इंसुलिन हमारा काम करना धीरे धीरे बंद करेगा, मोटापा बढ़ेगा। और जितना ज्यादा हमारी बॉडी में ओबेसिटी होती है, अगर मोटापा बढ़ जाता है that means कि हम क्या हो रहा है, धीरे धीरे हम बहुत सारी डिजीज का शिकार होते जा रहे हैं। तो ये कौन सी डिजीज होती है? ये नॉन इन्फेक्शियस होती है। भाई आप मोटे हो गए, आपको कोई डिजीज है तो वो पास वाले को थोड़ी ना फैलेगी, बिल्कुल नहीं। अगर आपकी लाइफस्टाइल में प्रॉब्लम है that means कि वो पर्टिकुलर डिजीज आपको ही होने वाली है, बट वो हमारे आसपास के मेंबर्स को बिल्कुल भी नहीं होगी। तो ये कौन सी डिजीज होती है? Non-Infectious Diseases होती है, जो कि।
न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी से फैल सकती है, एज की वजह से आ सकती है, एज फैक्टर पॉसिबल है, बहुत बड़ा फैक्टर है ये। लाइफस्टाइल तो आज की डेट का बहुत बड़ा फैक्टर है कि लाइफस्टाइल में प्रॉब्लम हो रही है और हंड्रेड परसेंट हो रही है और सबके हो रही है, not only you, even मेरा भी मैं देखूं तो मेरी भी लाइफस्टाइल में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। हो सकता है मेरी फिजिकल एक्टिविटी प्रॉपर नहीं हो रही, हो सकता है मैं एक्सरसाइज नहीं कर पा रही, हो सकता है कि मैं भी जंक फूड ले रही हूँ, दिन के अंदर जो हम थ्री मील्स लेते हैं वो टाइम पे नहीं ले पा रहे हो, तो भी वो लाइफस्टाइल में क्या है, वो गड़बड़ है हमारी, उसको हमें सही करने की जरूरत है। और अगर हम टाइमली उसको प्रॉपर वे में ले आते हैं, प्रॉपर बैलेंस कर लेते हैं हमारी लाइफस्टाइल के अंदर, वर्क एंड पर्सनल लाइफ के अंदर, that means कि क्या होगा, अगर हम डिजीज की तरफ जा भी रहे हैं ना तो वहां से हम यू टर्न लेके वापस आ जाएंगे और हमारी लाइफ जो है प्रॉपर चलने लगेगी। चलिए एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं, डायबिटीज हो सकता है, डायबिटीज एक दूसरे के पास में जाने से बिल्कुल भी नहीं फैलता है। कैंसर है, नहीं फैलेगा। अस्थमा है, एक दूसरे के पास जाने से तो बिल्कुल भी नहीं फैलेगा। कार्डियोवास्कुलर डिजीज का मतलब क्या होता है, कार्डियोवास्कुलर का मतलब होता है हमारे हार्ट से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो डिजीज भी किसी और के पास नहीं जाएगी। सपोज अब किसी के लोगों के सुना होगा कि दिल में छेद हो गया, अब क्या दिल वो वाला दिल की बात नहीं कर रहे भाई हम, ये लाल वाले ऐसे ये दिल की बात बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, हम किसकी बात कर रहे हैं, हम हार्ट की बात कर रहे हैं। जो हमारा फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है ना, उसकी हम बात कर रहे हैं। तो इस हार्ट के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम हो गई, हार्ट ब्लॉक हो गया, या हार्ट के अंदर कहीं किसी पार्ट में प्रॉब्लम हो गई, कोई अगर हार्ट हमारा जो है प्रॉपरली ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा या हार्ट अटैक हो रहा है, तो ये सारी डिजीज किसमें आती है, ये कार्डियोवास्कुलर डिजीज के अंदर आती है। चलिए, और ये भी Non-Infectious है, मतलब ये फैलेगी नहीं एक दूसरे से। चलिए, कार्डियोवास्कुलर डिजीज में फैमिली हिस्ट्री हो सकती है, फैमिली हिस्ट्री तो मोस्ट ऑफ द डिजीज में होता है। कैंसर है, फैमिली हिस्ट्री से हो सकता है। हार्मोनल इंबैलेंस है, फैमिली हिस्ट्री से हो सकता है। आपका कार्डियोवास्कुलर डिजीज है, फैमिली हिस्ट्री से हो सकता है। डायबिटीज भी फैमिली हिस्ट्री से हो सकता है। चलिए, उसके अलावा रिस्क फैक्टर्स क्या हो गए भाई, आप बैठे हैं, आप जंक फूड ले रहे हैं, आप स्मोक कर रहे हैं, एक्सरसाइज तो बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें किसमें आती है भाई, इनसे कोई भी डिजीज हो सकती है। अगर ये हमारी लाइफस्टाइल है ना कि हम स्मोकिंग भी कर रहे हैं, हम जंक फूड ले रहे हैं, हम प्रॉपर बैठे हैं और एक्सरसाइज का तो नामो निशान कहीं भी नहीं है हमारी लाइफ के अंदर, नाम ही नहीं है भाई, हमारी डिक्शनरी में एक्सरसाइज नाम नहीं है, तो इनसे तो कार्डियोवास्कुलर की बात नहीं है, बहुत सारी डिजीज जो है वो आ सकती है हमारी बॉडी के अंदर, बट Non-Infectious होगी, हमारी बॉडी से किसी और की बॉडी में ट्रांसफर नहीं होगी, क्योंकि ये हमारी गलती से हुई है। अगर हम हमारी लाइफस्टाइल को प्रॉपर रखते तो हमें वो डिजीज नहीं होती, तो डेफिनेट सी बात है वो स्प्रेड कैसे हो सकती है किसी और के अंदर, तो ये Non-Infectious Diseases होती है। डायबिटीज है, Non-Infectious है। अस्थमा है, Non-Infectious Diseases है, किसी और के अंदर ये बिल्कुल भी नहीं फैलेंगी, किसी भी किस, आ, किसी भी रीजन पे ये नहीं फैल सकती, किसी भी कीमत पे ये नहीं फैलेगी, ये सिर्फ आपके तक ही रहेगी। सो, हमने अभी तक कितने टाइप की डिजीज पढ़ी है, हमने पढ़ी है लास्ट वीडियो में पढ़ा था अक्यूट और क्रॉनिक, और इस वीडियो में हमने पढ़ा है infectious and non infectious. I hope कि आपको Infectious Diseases और Non-Infectious Diseases के बारे में समझ में आ गया होगा कि वो इन्फेक्ट हो रही है और Non-Infectious जो है वो इन्फेक्ट नहीं हो सकती, किसी और के अंदर नहीं फैलेगी। अब ट्रांसमिट हो रही है infectious disease, that is okay, कैसे हो रही है?
Next video में हम इससे डील करेंगे कि ये जो ट्रांसमिशन हो रहा है ये कैसे हो रहा है, कैसे किसी पर्सन से कोई डिजीज जो है वो ट्रांसफर हो जाती है किसी और के अंदर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।